नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। तो दोस्तों UNSC में वेस्टर्न वर्ल्ड ने एक रेजोल्यूशन इनिशिएट किया था, draft resolution था ऑब्वियसली, क्योंकि पास होने के बाद ही वो रेजोल्यूशन में तब्दील होगा। तो इस draft resolution में अगर आप देखें तो वेस्टर्न वर्ल्ड ने जो डिमांड्स रखे थे वो था कि russia यूक्रेन में जो ट्रूप्स हैं उनको वापस ले, and at the same time जो दो ऑनक्लेव्स हैं, रशियन ऑनक्लेव्स हैं यूक्रेन में, उसको जिसने russia ने जिनको रिकॉग्निशन दिया है वो रिकॉग्निशन भी वापस ले। तो अब ये रेजोल्यूशन दोस्तों ऑब्वियसली russia एक veto वाइल्डिंग पावर है, तो russia ने इस पर veto लगा दिया है और अब ये रेजोल्यूशन वहीं का वहीं ठप हो चुका है। पर यहाँ से बहुत इंटरेस्टिंग हमें कुछ ऑब्जर्वेशंस देखने मिल रहे हैं और वहीं पर एक सवाल भी है, आखिरकार भारत ने किसके लिए वोट किया है? तो क्या हुआ, भारत ने क्या कहा, चाइना ने क्या किया, यूएई ने क्या किया, इन सभी पर हम चर्चा करेंगे आज की इस क्लास में। छोटी सी क्लास है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो न्यूज में है जैसा दोस्तों आप देख सकते हैं, यूक्रेन में Russia blocks UN Security Council resolution. Obviously Russia is a veto wielding power, तो उसने अपने veto का इस्तेमाल किया है, अपने लिए तो करेगा ही। तो दोस्तों मेरा नाम Kinjal Choudhary है, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Pathfinder पर। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल या कम्युनिटी पेज कहीं पर भी जुड़ सकते हैं। इसके सिवा कॉम्बो सब्सक्रिप्शन में बहुत जबरदस्त ऑफर है, तो इसका फायदा उठाएं। KC10 code का इस्तेमाल करें तो ये सारे ऑफर आपको मिलेंगे। 10% डिस्काउंट भी मिलता है और मेरी तरफ से एडिशनल मेंटरशिप भी मिलती है। लोन की भी फैसिलिटी है, उसका भी फायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों अगर हम UNSC draft resolution की बात करें तो उसमें जो टेक्स्ट था वो था Russia immediately cease its use of force against Ukraine, यानी यूज ऑफ फोर्स russia क्या करे, बंद करे, नंबर वन। नंबर टू अगर आप देखें तो ये था अनकंडीशनली, इमीडिएटली, कंप्लीटली विड्रॉ करे। जितनी भी मिलिट्री फोर्सेस हैं इस वक्त जो यूक्रेन में ऑपरेट कर रही हैं, तुरंत की तुरंत विड्रॉ करें, ऐसा भी कहा गया है। इसके सिवा ड्राफ्ट ने डिमांड किया कि russia रिवर्स करे इन्होंने जो रिकॉग्निशन दिया है टू सेपरेटिस्ट स्टेट्स को ईस्टर्न यूक्रेन में, इन शॉर्ट जो ऑनक्लेव है यूक्रेन में जिसको रिसेंटली russia ने रिकॉग्नाइज किया है, वो रिकॉग्निशन वापस ले। इसको स्पॉन्सर किसने किया था दोस्तों? इसको स्पॉन्सर किया था, आप देख सकते हैं इस वक्त, पहले तो आपको UNSC में कौन मेंबर्स हैं आपको बता दूं तो UNSC में दोस्तों 15 मेंबर होते हैं। 15 मेंबर की बात करूं तो इसमें 5 परमानेंट मेंबर होते हैं जिनको हम कहते हैं P five, P five members और 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं जो कि यूएन जनरल असेंबली से चुनकर आते हैं 2 साल के टर्म के लिए। तो जो P5 member हैं वो कौन है दोस्तों? तो वो चाइना है, फ्रांस है, russia है, यूके है, यूएस है। और जो अन्य 10 मेंबर हैं जो कि 2 साल के टर्म से के लिए चुन के भेजे गए हैं वह Albania, Brazil, Gabon, Ghana, India, Ireland, Kenya, Mexico, Norway, UAE. तो इस draft resolution को इनिशिएट किया था, स्पॉन्सर किया था यूएस और अल्बानिया ने, एंड सपोर्ट अन्य नेशंस ने भी किया था, Poland, Italy, Germany, Estonia, Luxembourg, New Zealand, वो सारे देश जो कि UNSC में नहीं है उन्होंने भी सपोर्ट किया, हाँ हाँ ऐसा रेजोल्यूशन लेकर के आओ। तो अब बात करते हैं दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट वोटिंग की, आखिरकार क्या हुआ वोट में। तो दोस्तों इन 15 देशों में से एक वोट तो अगेंस्ट में जाना ही था, वो किसका होना था? russia का होना था। तो russia अगर आप देखें तो इस वक्त वो unsc का प्रेसिडेंट भी है। तो russia ने अगेंस्ट में वोट किया और अपना veto पावर इस्तेमाल किया और इस रेजोल्यूशन को यहीं पर ठप कर दिया। इसके सिवा आप देखें तो तीन देश ऐसे हैं जिन्होंने एब्सटेन किया है। कौन कौन है वो? एक है हमारा प्यारा भारत, दूसरा आप देखें तो वो है यूएई, और तीसरा आप अगर देखें तो इसके सिवा चाइना। तो ये तीन देश है दोस्तों, एक परमानेंट मेंबर और बाकी दो मेंबर इंडिया एंड यूएई जिन्होंने एब्सटेन कर दिया है वोट करने से। तो अब यहां पर आपको बताना चाहूंगा बाकी सारे देश यानी ग्यारह देश, ग्यारह प्लस तीन प्लस एक, एक तो russia खुद है, तो जो बाकी के ग्यारह देश हैं France, UK, US, Albania, Brazil, Gabon, Ghana, Ireland, Kenya, Mexico, Norway, इन सब ने इस रेजोल्यूशन के सपोर्ट में वोट किया है। तो यही आपको जानना था दोस्तों, ये वोटिंग पैटर्न था, आपको जानना बहुत आवश्यक था। तो अब यहाँ पर देखिए कुछ क्या क्या ऑब्जर्वेशंस हुए हैं। तो इंडिया का स्टैंड क्या रहा है? तो इंडिया के जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है यूएन एम्बेसडर टी एस त्रिमूर्ति, इन्होंने कहा कि देखिए जहां तक बात है इस इमीडिएट सेसेशन होना चाहिए वायलेंस का, जितनी भी हॉस्टिलिटीज हो रही हैं तुरंत का तुरंत इनको खत्म कीजिए। और ये मैटर ऑफ रिग्रेट है कि डायरेक्टली जंग का रास्ता ले लिया गया, पाथ ऑफ डिप्लोमेसी को आपने ट्राई नहीं किया, और क्योंकि आपने पाथ ऑफ डिप्लोमेसी को ट्राई नहीं किया तो इसलिए इंडिया एब्सटेन करता है इस रेजोल्यूशन से। अब देखिए यहाँ पे इंडिया को एब्सटेन करना था, बस एक कारण दिया गया है, ऐसा कुछ फर्म कारण नहीं दिया गया है, लेकिन इंडिया ने एब्सटेन कर दिया है। दोस्तों यहाँ पे आपको कहना चाहूंगा इंडिया का जो एब्सटेंशन है ये वेस्टर्न वर्ल्ड को पसंद नहीं आ रहा। russia इससे बहुत खुश है, लेकिन वेस्टर्न वर्ल्ड इसको पसंद नहीं कर रहा। वहीं चाइना का क्या स्टैंड रहा है दोस्तों, जो चाइना के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं यूएन में झांग जुन, उन्होंने कहा है कि देखिए यहाँ पे ना वैसे तो उन्होंने एब्सटेन किया यानी फॉर अगेंस्ट कुछ भी वोट नहीं किया, लेकिन खरी कोटी इन्होंने russia को सुनाई है। We believe that the sovereignty and territorial integrity of all states should be respected. यानी किसने टेरिटोरियल इंटीग्रिटी ब्रीच की है? russia ने यूक्रेन की की है, तो russia को बैक हैंडेड तरीके से बोल दिया गया है जो कहना था। Principles of the UN charter should be upheld. इसके सिवा उन्होंने कहा है कि security of one country can not come at the cost of undermining the security of other other nations. China abstains in the vote. Ukraine should become a bridge between East and the West. In short, अब देखिए ये बात ना russia को पसंद नहीं आई कि चाइना ने एब्सटेन किया और वेस्टर्न वर्ल्ड इसी को अपना मतलब अपने ढोल इसी के द्वारा वो बजा रहा है, पीट रहा है और दुनिया को सुना रहा है, देखो देखो चाइना ने एब्सटेन कर दिया और चाइना ने खरी खोटी भी सुना दी russia को। तो कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि शायद russia और चाइना लिप्त नहीं थे, दोनों ने मिलकर डिसाइड नहीं किया था विंटर ओलंपिक्स के दौरान कि ये सब होने वाला है, ऐसा इस वक्त अंदेशा है। तो लोग यही कह रहे हैं, जो डिप्लोमेटिक सर्कल्स में बात हो रही है वो यही है कि चाइना russia के साथ नहीं है, भले सपोर्ट करना पड़ा, एब्सटेन करना पड़ा, लेकिन जो सामने सामने बिल्कुल russia और चाइना एक साथ खड़े नहीं हुए हैं, तो कहीं ना कहीं चाइना से कंसल्ट भी नहीं किया है। वेस्टर्न वर्ल्ड ने क्या कहा है, उन्होंने साफ साफ कह दिया दोस्तों, Russia stands isolated, China's abstention, जैसा मैंने बताया, instead of supporting Russia is a win for them. तो उन्होंने यही कहा है कि russia ने अपना veto पावर इस्तेमाल किया रेजोल्यूशन को ब्लॉक करने के लिए, लाजमी था, ये तो होना ही था। लेकिन वेस्टर्न नेशंस ने कहा Russia stands exposed, Moscow stands isolated in the global world order. आज दुनिया में मॉस्को अकेला खड़ा है, एक भी कंट्री उसके लिए वोट करने नहीं आई unsc में, draft resolution में। ये बताता है कि आज मॉस्को अकेला है। तो वही कहना चाह रहे हैं, वेस्टर्न वर्ल्ड इसको अपनी विक्ट्री की तरह शो कर रहे हैं। बट जो भी है दोस्तों, bottom line is UNSC resolution जो था वो पास नहीं हो पाया है। एंड जो जैसा अंदेशा दिया जा रहा है कि russia मोस्ट लाइकली कीव को कब्जा कर भी सकती है, हो सकता है जब तक आप वीडियो देखें तब तक हो भी जाए, लेकिन बहुत करीब है। एंड ये एक बहुत बड़ा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस भी वहां पर हो रहा है। तो दोस्तों जब भी Unacademy आए, यूज कोड KC10, क्योंकि जब एक कोड यूज करते हैं तो इससे आपको मेरी मेंटरशिप एंड हैंड होल्डिंग मिलती है। इसके सिवा यूए लाइट में जबरदस्त ऑफर्स हम रन कर रहे हैं, 28 टेस्ट है, 20 GS, 8 CSAT 6 महीने में, 40 GS, 16 CSAT, 56 टेस्ट दोस्तों 4409 रुपीज में, यानी 50% ऑफ में दोनों आपको अभी अवेलेबल हैं। Iconic subscription one to one live mentorship है, मेंस क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस है, ये भी आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। Unacademy सब्सक्रिप्शन की जो कीमत है एक साल की 46791 है, एक साल की आइकनिक की 27041 है, एक साल की ऑप्शनल की 24750 रुपीज है। ये सारी कीमत तब है जब आप KC10 code use करते हैं, यानी वो कोड जिससे आपको मेरी मेंटरशिप एंड गाइडेंस मिलती है। इसके सिवा Unacademy अल्ट्रा कॉम्बैट है, इसका फायदा उठाएं। बहुत सारे बैचेस हम रन कर रहे हैं, टेस्ट सीरीज रन कर रहे हैं, ये सब का फायदा उठाएं। Thank you so much for joining, have a great day and do take care.